तो अगर आप एज अन एक्टर ये न रखें कि मैं बाल सफेद नहीं करूंगी, मैं बच्चे की मान नहीं बनूंगी, मैं ये क्यों करूंगी, फिर मुझे काम नहीं मिलेगा सबसे पहले वीजियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें तो ये जो करेक्टर है, इसमें खास बात ये है कि कुछ बोलना नहीं लेकिन मा के एक्सपरिशन है, बाकी एक्सपरिशन तो, as an actor, कितना चलेंग था? It was a very big challenge, the reason I took up this role, कि मैं the improvisation के लिए जाने जाती थी, कि कुछ भी दो, she improvises the lines along और इस बार तो मुझे बोलना ही नहीं था, तो this was a big challenge and I was more excited, तो मुझे लगा पता नहीं कैसे होगा, और मुझे बताया गया था कि अगर ये वर्क नहीं हुआ, तो फिर आपको हम बोलता कर देंगे character को, but luckily it worked out so well, कि मैं बोलना चाहती हूँ और मुझे नहीं बोलने देते ह आपको पहले clear कर दिया गया था कि अगर work out नहीं हुआ, एक registration नहीं हूँ और मुझे माइट, तो कम कर दिया जाएगा या हटा देते हूँ, मतलब बोलना चाहती हूँ, लेकिन अब वो accept हो गया, या या या, immediately it was accepted, but chemistry, मुझे और एक बात ये अच्छी लगती है कि हर शो में सांस बहु की तक्रार होती है, और यहाँ यह है कि यह जो बोलती है, उसकी बहु ही समझती है, बेटा भी नहीं समझता है इसका translation, तो बहु ज्यादा प्यारी है इसको, तो एक अशा रोल रोटी, जिसमें एक्टर तो बोलना चाहता है, लेकिन एक्टर ने इतना अच्छा किया कि बोला कि अब मद बोलो, तो एस अच्छा यह जीत है? येस येस इस, डेफिनिटी अच्छा इससे पहले क्या किया आपने? I have done Kichdi, Ten Bahuraniya, Sassural Simarka, Baba O Baby and much more, I don't know how to do it. और सम्में को बोली आप? बहुत, बहुत, इससे पहले जब Sassural Simarka किया तो बहुत बोलती थी. So I told you I was known for actresses who improvises a lot. But इसमें तो बोलना ही नहीं था, तो इतनी बड़ी challenge थी. And I am very much thankful to all my audience and to the almighty, कि मुझे इसमें successful कर दिया, तो मैं बिना बोले भी लोगों को खुश कर सकती हूँ. Namisha, normally बोलते हैं कि टीवी में एक अक्टर को बहुत ज़ादा करने को नहीं मता, मताब अलग-अलग variation करने को मौका नहीं मता, खासना उसे एक particular age group को. लेकिन आपने हर उसमें अलग-अलग करेक्टर की तो यह strategy थी, planning थी या मिलता गया और आप करते हैं. Honestly speaking, मैं बता हूँ, यह इतना था कि जब मैं, 20 साल पहले मुझे एक character दिया गाया, जहां मुझे बुड़ी बनाया था, कि मुझे कभी यह नहीं था, यह एज में मैं बुड़ी क्यों बनूँगी, मैं इसके मान नहीं बनूँगी, मैं मैंने सब किया, अबरी टाइम आप अगर इसको चैलेंज की तरह लेती जाओ, तो मुझे लगता है कि, कुछ दिन बाद यह दूसरा जब शो किया 4-5 साल बाद, जैस एक्ट्रिस की मैं मा बनती थी, उसकी छोटी ननन बन दी, तो यह इतना अलग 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 था, जैसे कि मैं ऑफिस तेरी आंगन की, मैं राजीव मैता की मैं बुआ बनती थी, वाइट वेग लगा के, उसकी इमीजिटली बाद, बाब हो बीबी में मैं उसकी चोटी बने बाद, तो अगर आप एजन एक्टर यह ना रखें, कि मैं बाल सफेद नहीं करूँगी, मैं बच्चे की मान नहीं बनूँगी, मैं यह क्यू करूँगी, फिर मुझे काम नहीं मिलेगा, इसा, I don't think. जो नए अक्टर्स आते हैं निमिशा, आपकास्ट हो जाते हैं नहीं मिलता हैं, लेकिन आप इसमिथ को तोड रहे हैं, या बोलते ही सच्चा ही है? हमको ऐसा नहीं लगता, क्यों एक होता है कि मुझे सिर्फ कमेडी जमती है, मुझे सिर्फ वह जमता है, तो हम एक ही घर का खाना खाके बोर हो जाते हैं, तो यह थी निमिशा, इन्हों ने बहुत अच्छे से पताया है कि आपको अगर रोल करने हैं, तो चैलेंज्स तो लेने पड़ेंगे, अगर एजन एक्टर आपको सटिस्फेक्शन चाहिए, तो अलग-अलग करदार हमेशा करते हैं, बहले ही वह करदार फिर बोले या ना बोले, अलाइन फिल्म्स में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं, जिनसे कि आपको प्रपर प्रोफेशनल गाइडनस बलेगी, बहले ही आप एक्टर बनना चाहते हों, राइटर बनना चाहते हों, फिल्मेकर बनना, जाते हों, आपको हर तरह के इस पर वीडियो मिलेंगे भले वह फिक आउडिशनतal फिल्म्स पर हो कि आउडिशन कैसे देने चाहिए, इस पर भी डिटेल वीडियो अवेलेबल हैं अगली बार फिर कर दो एंकर दो लेगा है